ashok chavan के भाजपा में आने से हमारा गठबंधन महाराष्ट्र की 48 लोकसभा सीटों पर विजय हासिल करेगा। शिवसेना प्रवक्ता कृष्णा हेगड़े का बयान। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और congress पार्टी के वरिष्ठ नेता ashok chavan के congress पार्टी छोड़कर भाजपा में शामिल होने से congress के सभी नेता बहुत आश्चर्य में हैं, क्योंकि वो एक दिन पहले हुई congress की बैठक में बहुत गंभीरता से शामिल हुए थे, लेकिन कुछ समय बाद ही उन्होंने congress नेताओं को अपना इस्तीफा सौंप दिया। भाजपा के नेताओं ने उन्हें हाथों हाथ लिया और अब वो पूरी तरह से भाजपा में शामिल होकर वहां से उन्होंने अपनी राजनीति की नई पारी की शुरुआत कर दी है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस के नेता nana patole ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो उस पार्टी में एडजस्ट नहीं हो पाएंगे, इसलिए उन्हें वापस congress में आ जाना चाहिए। हम लोग उनका स्वागत करेंगे। वहीं दूसरी ओर महाराष्ट्र में भाजपा के साथ सत्ता में शामिल शिवसेना ने ashok chavan का भाजपा में शामिल होने का स्वागत किया है। शिवसेना के प्रवक्ता कृष्णा हेगड़े ने कहा कि उनके भाजपा में आने से हमारा गठबंधन महाराष्ट्र की सभी 48 सीटों पर विजय का झंडा लहराएगा।
अशोकराव चव्हाण जी congress के बहुत एक बड़े नेता है, केंद्रीय स्तर के नेता है। वो महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। उनके पिताजी शंकरराव चव्हाण जी भी केंद्रीय मंत्री भी थे और उसके पहले मुख्यमंत्री भी थे। अशोकराव जी का जो पकड़ है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स है और ग्रास रूट जो उनका पकड़ है वो बहुत अच्छा है। और उन्होंने आज सम्माननीय स्पीकर के पास अपना इस्तीफा दिया है। अगर अशोकराव जी चव्हाण हमारे साथ जुड़ते हैं, एनडीए के साथ जुड़ते हैं, तो 48 में से 48 सीट हम महाराष्ट्र में जरूर जीतेंगे।
ashok chavan के congress छोड़ने से जहां महाराष्ट्र में congress पार्टी के नेताओं में एक मायूसी देखने को मिल रही है, वहीं सत्ता पक्ष इसे अपनी बहुत बड़ी कामयाबी मान रहा है। Abid Naqvi, press9 news, Mumbai.